हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने परिवार के साथ सुरक्षित होंगे। दोस्तों आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं एक बहुत ही अच्छा वन BHK flat. दोस्तों अगर इसमें बात करें स्टेशन से दूरी की, तो ये VASAI स्टेशन से मात्र डेढ़ से दो किलोमीटर की दूरी पर रहेंगे और काफ़ी अच्छे फ्लैट हैं, बढ़िया फ्लैट हैं। तो दोस्तों आज आज जो मैं आपको दिखाऊंगा सो फ्लैट दिखाऊंगा और बहुत ही ज़बरदस्त फ्लैट हैं। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो, प्रॉपर्टी वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेके आता रहता हूँ। दोस्तों बहुत सारे दोस्तों के मुझे कॉल्स आते हैं, कमेंट भी आते हैं, भद्दे भद्दे कमेंट आप लोग करते हो। दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि गंदे कमेंट मत किया करो, भद्दे कमेंट मत किया करो। आप लोगों की गलती होती है, आप लोग जो है पूरा वीडियो नहीं देखते हो, डिस्क्रिप्शन नहीं चेक करते हो, तो इसमें मेरी गलती नहीं है। सारा डिस्क्रिप्शन चेक किया कीजिए, वहाँ पे सारी डिटेल्स मैं लिख देता हूँ, सब कुछ लिख देता हूँ। अब आप लोगों के पास अगर समय नहीं रहता है या आप नहीं चेक कर पाते हो तो इसमें मेरी गलती नहीं होती है और आप लोग जो है भद्दे कमेंट नीचे के लिख देते हो, तो ऐसा मत किया करो। आप पूरा जानकारी लिया करो, डिस्क्रिप्शन चेक किया करो, इसके बाद में कोई कमेंट किया करो। तो चलिए पहले हम ये फ्लैट देख लेते हैं, इसके बाद में हम और बात करते हैं।
तो दोस्तों आ चुके हैं अब अपने हम शो फ्लैट में, अभी आपको दिखाएंगे शो फ्लैट। काफ़ी दिनों से मुझे दोस्तों कॉल्स आ रहे थे कि सर एक बार मुझे mhada वाले फ्लैट के बारे में दोबारा जानकारी दीजिए। तो आज मैं आपको आप लोगों के लिए लेके आया हूँ वही जानकारी और दिखाने वाला हूँ ये शो फ्लैट। देखिए दोस्तों काफ़ी अच्छा और बढ़िया प्रोजेक्ट है ये mhada का। दोस्तों ये mhada और प्राइवेट बिल्डर मिल कर के बना रहे हैं, तो टावर रहेंगे। दोस्तों अगर हम इसको लेने की बात करें तो इसको लेने के लिए आपके नाम पे कहीं भी किसी प्रकार का कोई भी इंडिया में रजिस्टर्ड घर नहीं होना चाहिए और आपकी जो आमदनी है वो तीन लाख से नीचे और दो कैटेगरी के लिए ये फ्लैट रखे गए हैं और छः लाख से नीचे जिनका रहेगा उनको ये आसानी से मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये लॉटरी के थ्रू ये घर जो है आपको मिलेंगे। इसमें पहले हम पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये का लॉटरी फॉर्म होता है, सॉरी वो एक प्रोसेस होता है, बाद में वो पैसे आपके ऐड हो जाते हैं, सात सौ पचास कट होकर के बाकी पाँच हज़ार रुपये आपको आगे जो आपका अमाउंट होगा उसमें ऐड हो जाएंगे। तो वो हम पहले भरते हैं फॉर्म और उसको भरने के बाद में एक हफ्ते से लेकर के एक महीने के बीच में आपका रिजल्ट आ जाता है कि आपके नाम पे घर निकला है या नहीं निकला है। और इसके बाद में फिर आगे का दोस्तों प्रोसेस होता है, उसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको सबमिट करने होते हैं और एक से डेढ़ महीने के अंदर आपको दो लाख बीस हज़ार सॉरी दो लाख बाईस हज़ार रुपये और पे करने होते हैं। दोस्तों इस फ्लैट की कॉस्ट की बात करें अगर हम, तो ये टोटल जो कॉस्ट होता है इसका वो बाईस लाख नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपये होता है होता है। और सब्सिडी अगर कट जाती है, जिनका तीन लाख से नीचे का आमदनी होता है उनका सब्सिडी डायरेक्ट डिडक्ट हो जाता है, तो ये बीस लाख छियालीस हज़ार रुपये के फ्लैट पड़ते हैं। और जिन भाइयों का जो है आमदनी साल का छः लाख के आसपास या उसके नीचे होता है तो उनको सब्सिडी जब इसका पोजीशन का घर का पोजीशन मिल जाएगा, चाबी आपको मिल जाएगी, उसके बाद में कटेगा।
तो दोस्तों बहुत ही अच्छे फ्लैट हैं, आप लोग इसको बुक कर सकते हैं और बाकी आप लोग को ये सो फ्लैट दिख ही रहा है। दोस्तों इसके हम कारपेट एरिया की बात करें तो 283 का कारपेट एरिया है, जो म्हाडा के गवर्नमेंट गवर्नमेंट के रूल के अनुसार हमें दिया गया था बनाने के लिए कि ये 300 का एरिया दिया था कि उन्होंने 300 के अंदर ही आपको बनाना है ये। तो 283 कारपेट रखा हुआ है हमने और 375 जो है इसका बिल्डअप एरिया है। देख सकते हैं दोस्तों, जगह की अगर हम बात करें तो इस फ्लैट में आप कहीं से भी ये फ्लैट आपको निराश नहीं करेगा। एक छोटी फैमिली बहुत आराम से रह सकती है इसके अंदर। देखिए वार्डरोब वगैरह बना करके काफ़ी अच्छा स्पेस दिया गया है इसके अंदर। दोस्तों ये सो फ्लैट इसलिए हम आपको दिखा रहे हैं ताकि आप लोगों को ये ना लगे कि ये बहुत छोटा है, हम अपने इसमें सामान कहाँ पे रखेंगे, मैनेज कहाँ करेंगे। तो इसके लिए हम ये सो फ्लैट बना के दिखा रहे हैं। ये सब वार्डरोब है जिसमें आप अपने कपड़े, अपने ज़रूरतमंद के सामान उसमें रख सकते हैं। काफ़ी हमने बड़ा बनाया हुआ है। आप लोग अगर अगर इनको लेते हैं और इनको छोटा करेंगे तो थोड़ा रूम में स्पेस बढ़ जाएगा। यहाँ पे एक स्टडी टेबल भी बनाई हुई है, अभी आपको वो भी दिखाएंगे। और बाकी का बेड वगैरह देखिए लगा के दिखाया गया है। दोस्तों ये चार बाई छः का क्वीन साइज बेड है ये। और बेड डालने के बाद में आपको दिख रहा होगा काफ़ी स्पेस है, यहाँ पे आप चेयर वगैरह डाल सकते हैं और अच्छा खासा स्पेस दिया गया है दोस्तों। और ये दोस्तों मास्टर बेडरूम है इसके अंदर, अभी आपको हम वो भी दिखाएंगे। ये देखिए ये जो है छोटा सा बालकनी दिया गया है। तो आपकी हर ज़रूरत का ख्याल रखा गया है इस छोटी सी जगह में। मास्टर बेडरूम जैसे मैंने बताया था, मास्टर बेडरूम भी दिया गया है इसके अंदर। तो दोस्तों ये भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे मास्टर बेडरूम भी आपके लिए अवेलेबल कराया गया है इतनी छोटी सी जगह में। काफ़ी दोस्त मुझे सवाल करते हैं कि सर 283 में मास्टर बेडरूम पॉसिबल ही नहीं है। तो दोस्तों ये आपको मैं सैंपल दिखा रहा हूँ और अगर आपके पास समय मिलता है, आप साइट विजिट करते हैं और आते हैं देखने के लिए, तो आपको सामने से ये चीज़ें दिखाई जाएंगी। दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि अगर आप आ, मुझे कॉल करते हो और मेरा नंबर नहीं लगता है या कुछ भी प्रॉब्लम्स होती है तो आप डायरेक्ट ऑफिस आ सकते हैं। वहाँ पे मेरा नाम बताएंगे, शशिकांत द्विवेदी या Propertyy Surgeon बता करके वहाँ पे आप अपना विजिट कर सकते हैं। जैसे आप मेरा नाम बताएंगे वहाँ पे लोग आपको अच्छे से डील करेंगे, अच्छे से आप ट्रीट करेंगे, आपको सारी चीज़ें अच्छे से बताएंगे, दिखाएंगे। वहाँ पे हमारा जो एग्जीक्यूटिव टीम हमारी होती है, जो ऑफिस की टीम होती है, बहुत अच्छे लोग हैं सब वहाँ पे ऑफिस में। तो और बाकी अगर आप मुझे कॉल करते हैं तो मैं कोशिश करता हूँ कि मैं आप लोगों के सहूलियत के लिए आपके साथ में ही आऊँ, ताकि आपको मैं भी अच्छी तरीके से गाइड कर सकूँ, अच्छी तरीके से आपको बता सकूँ चीज़ों के बारे में। जैसे मैंने ब्लॉग बनाया है, ब्लॉग में दिखाया, वैसे मैं आपको सामने से वो सब चीज़ें बता सकूँ। तो दोस्तों बाकी आप देख सकते हैं ये कॉमन टॉयलेट बाथरूम है, काफ़ी बड़ा टॉयलेट बाथरूम है, कॉमन टॉयलेट बाथरूम। देखिए ये देखिए गीजर वगैरह सब कुछ लगा दिया गया है। और हॉल की बात करें दोस्तों, बहुत ही कम जगह में देखिए कितनी सारी चीज़ें यहाँ पे हॉल में दी गई हैं। लाइटिंग का काम देखिए कितना प्यारा इंटीरियर इसका किया गया है। आप लोग भी अपने घर में ऐसा इंटीरियर करा सकते हैं। डाइनिंग टेबल भी दिया गया है, सोफ़ा मतलब काउच भी दिया गया है आपको। और अभी दोस्तों हम आ जाएंगे किचन में। किचन काफ़ी दोस्तों, किचन बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर ये किचन बहुत छोटा है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे किचन भी कितना बड़ा दिया गया। किचन में काफ़ी सामान लगाया हुआ है, पूरा मॉडुलर किचन बनाया हुआ है। दोस्तों ये केवल सो फ्लैट है, ये आपको इसमें सारा सामान नहीं मिलेगा, आपको खाली फ्लैट मिलेगा। ये केवल आपको दिखाने के लिए ऐसा सामान लगा के हम दिखा रहे हैं, मॉडुलर किचन वगैरह बना के दिखा रहे हैं कि आप लोग भी इसको इस तरह से बना सकते हैं, अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं अपने बजट के हिसाब से। तो काफ़ी बजट होम्स रहेंगे दोस्तों यहाँ पे। इसके आसपास इस एरिया की बात करें तो यहाँ पे सैंतीस लाख, अड़तीस लाख, पैंतीस लाख रुपए रेट चल रहा है वन BHK का। स्टेशन से दूरी की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे स्टेशन के मात्र डेढ़ किलोमीटर के आसपास की दूरी है। आप पैदल भी जो है दस से पंद्रह मिनट में पैदल आ सकते हैं वसई ईस्ट से, और ऑटो रिक्शा भी चलने लगेंगे। अभी मतलब शेयरिंग ऑटो रिक्शा नहीं चलते हैं, लेकिन बाद में जैसे ही लोग आ, लोगों का आवागमन बढ़ेगा तो यहाँ पे शेयरिंग ऑटो रिक्शा भी चलने लगेंगे। और ये देखिए दोस्तों किचन भी बहुत ही अच्छा तरीके से इसको बनाया गया है, छोटा फ्रिज वगैरह लगाया गया है, सब चीज़ें की हैं। तो दोस्तों कैसे लगे आपको ये फ्लैट? आप लोगों को अगर ये पसंद आता है तो आप लोग मुझे कॉल कीजिए, आइए एक बार देखिए, साइट पे विजिट कीजिए और अपने सपनों का घर बुक कीजिए। दो जो दोस्त भाई हमारे यहाँ पे नहीं आ सकते हैं वो ऑनलाइन इसको भर सकते हैं, मुझे कॉल कीजिए, मैं सारी डिटेल्स बताऊंगा। दोस्तों ये रहा वसई का लुक, मधुबन का लुक, कुछ और ड्रोन ड्रोन शॉट आप देख सकते हैं इसको। तो दोस्तों आज का ब्लॉग कैसा लगा आपको, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आपका दोस्त शशिकांत द्विवेदी ऐसे ही अच्छी अच्छी प्रॉपर्टी के ब्लॉग्स आपके लिए लेके आता रहता हूँ। तो आज के लिए धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम, जय महाराष्ट्र।